नेक्बेंट की दिबांड खाफे बढ़ने वाले हैं क्योंकि मार्केट में आजके हैं दो तगडे नेक्बेंट, रियल्मी वायलेस बाट 3N, वन प्लस के जैच्टू एंसी, प्राइस रिफरेंस हाला की 400 रुपय का है, कौन से नेक्बेंट आपको लेने चीए, क्यों लेने रियल्मी वालेस आपको 1,800 रुपीज में मिल जाते हैं, वन प्लस वालेस आपको 2,300 रुपीज मिल जाते हैं, 500 रुपय का राउंड डिफरेंस यहां पे है, बिल्ट को डिवाइस को यहां पे जीतता चले चेक आउट करते हैं, तो सबसे पहले आपको जो नेक वाला यहां से डिसाइड नहीं होगा, बताता हूं कहां पे आपको डिसाइड करेंगे, वाइरिंग दीगे हैं, आपको यहां पे टेंगल फ्री वाली यह बार्ट्स आपको एग्जेक्टली आइडेंटिकल सेप में मलते हैं, एटलेस्ट जो इन यह पोजिशन हो वो, बट इन त यहां पे दिख रहे हैं, आपकी परस्ण चोईस हो सकते हैं, इन तरम्स ओ लोग डिसाइंग, कौन सा है, बट बिल्ट कोड़ी में, दोनों आपको तगड़ी बिल्ट कोड़ी देते हैं, लोंग ट्रम के लिए आप इनको इस्तमाल कर सकते हैं, साथ-साथ यह capable हैं, भाई, स कुद दोनों में मिल जाता है, काफी common features हैं, चले वो discuss कर लेते हैं, सबसे पहले मैंज़ती है Google की fast pairing, जैसे आपने detached की आपकी phone से पेर हो जाएंगी, तगड़ा वाला feature है, dual pairing का sport आपको मिल जाता है, again काफी important feature हो जाता है, plus application support है, तो यह कुछ common feature है, साथ-साथ IP 55 reading दोनों मे आपको मिल जाती है, और ANC based है, common feature discuss के लिए, अब one by one check कर दें, कोन कहां पर बैठ रहे है, sound quality के लिहाज यह OnePlus 12.4 mm की drive containing करता है, रियल में 13.6 mm, 13.6 mm का मतलब यह है बई, तगड़ा 20, तगड़ी sound clarity, एंड आपको एक अच्छा खासे हैं आपको बोली मेरो मिल जाता है, OnePlus जी चीज़े चेक किये, वो इनकी default setting पर चेक कि मैंने कुछ भी set नहीं किया, एप से आप जाकर कर सकते हैं, दोनों की sound neck to neck आपको मिलेगी, अगर मेरे को एक चूच करना है, तो मैं हाँ पर Realme के साथ जाओंगा, because वहाँ पर base boost का option है, तो base definitely enhance हो जाएगा, and OnePlus से better sound यहाँ पर आ Realme again यहाँ भी winner है, because 40 hours का battery backup मिलता है, यहाँ पर single charging में, काफी अच्छा battery backup है, OnePlus 28 hours का battery backup देता है, जो की काफी कम हो जाता है, but fast charging दोनों में मिल जाती है, कम time में जल्दी चार्ज होते हैं दोनों, in terms of game, 45ms की latency, यहाँ पर कोई भी claim नहीं है, कितना minutes आपको मिलता है, but Realme यह because latency काफी कम है, gaming की दुरान footstep की sound हो, separation हो, काफी अच्छी यहाँ आपको मलती है, यहाँ तो यहाँ तो winner था Realme काफी चीजों में, but active noise cancellation में जीच जाता OnePlus, वो भी काफी बड़े margin से, अगर आप noise environment में है, तो जहाँ आपे Realme 50% voice यह noise आपके reduce कर देता है, OnePlus उसको 75% तक लेके जाता है, एक amazing level वाला number है, and OnePlus में काफी कम disturbance आपको सुनने वाला है, and by default इसमें ANC होना होती है, आपको कोई भी button press करने की जरूद नहीं, by default जैसे आपने start किया, ANC enable हो जाती है, जबकि Realme में आपको manually हो करना पड़ता है, अब calling experience wise कौन सा winner, Realme आपको like dual microphone setup देता है, OnePlus triple microphone setup देत इसमें Realme की वजाए OnePlus में better हो जाती है, but जो मेरा experience उसके base पे Realme में call quality आपको improve मिलती है, यहाँ पर volume आपको कम देखने के लिए नहीं मिलती है, जो कि OnePlus में दिक्कत है, तो अगर आप calling के दुराम यूज़ करते है, Realme यूज़ कीज़ किज़े, better calling आपको मिल जाएगी, give over व वीडियो का just 400 likes का, I hope why जल्दी जल्दी complete करा दोगे, इतना बड़ा target में है, 30,000 से जारत सब्सक्राइबर है, तो जल्दी share कीज़े, like कीज़े, comment कीज़े, आप में से कोई भी एक जीत सकते है, neckband, and मैं आप लोग को चूज़ करने का option दूँगा, OnePlus चीए या Realme चीए, कौन हाँ आपके लिए NC major करता है, आप OnePlus के लिए जा सकते है, इतने दिक्कर नहीं है, बन अहाँ price factor हो सकता है, कुछ चीज़े, 500 रुपे किस्ते को नहीं increase करने हो, तो Realme आप definitely ले सकते है, ये था वीडियो के लिए, रिवीव के लिए, मैंने तो नेक्स्ट वीडियो में, एंट इनले से तुन जए विए सम्टॉए ये और आप मैं